हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे interview question के बारे में जिसको यूजुअली लोग guesstimate बोलते हैं, मतलब कि आपको गेस करना है और एक नंबर एस्टिमेट करना है। ये यूजुअली ऐसे इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है जहाँ पे लोगों को आपकी एनालिटिकल थिंकिंग या आप एक क्वेश्चन को कितने लेयर्स या कितने एंगल्स में सोच सकते हैं, इस बात को अगर असेस करना है तो इस टाइप के इंटरव्यूज़ होते हैं। ये b school इंटरव्यूज़ में भी होते हैं और जॉब इंटरव्यूज़ में भी होते हैं। मैं आज एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेके आपको guesstimate का अप्रोच एक समझाने वाली हूँ। तो हमारा आज का एग्जाम्पल होने वाला है कि अगर कोई इंटरव्यूअर आपसे पूछे कि हमारी company में अगर आपको अंदाज़ा लगाना है कि एक दिन में कितने coffee cups यूज़ होते हैं, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है जिसको आपको एस्टिमेट करना है कि एक दिन में कितने coffee cups यूज़ होते हैं। तो आप क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा। उन्होंने पूछा है यूज़, उन्होंने ये नहीं पूछा है कि कितने कप्स ऑफ कॉफ़ी लोग रोज़ पीते हैं। तो क्वेश्चन में ही आपको थोड़े-थोड़े इस तरह के हिंट्स मिल जाएंगे कि किस तरह से आपको इसको अप्रोच करना है। जब यूज़ की बात आती है तो हम यूज़ को दो तरह में डिवाइड कर सकते हैं कि सबसे पहला यूज़ उसका ये है कि आ, उसका पर्पस क्या है कि लोग उसको यूज़ क्यों कर रहे हैं, और उसमें आप लिख सकते हैं सबसे पहला पर्पस एक coffee कप का ये है कि लोग उसको कॉफ़ी पीने के लिए यूज़ करते हैं, राइट। दूसरा आप अदर्स में डाल सकते हैं कि दूसरे पर्पसेस क्या होते हैं जिसके लिए लोग कॉफ़ी यूज़ करते हैं। तो आप अपार्ट फ्रॉम कॉफ़ी लोग coffee कप को क्यों यूज़ करते हैं, उनको वो यूज़ कर सकते हैं उसको पानी पीने के लिए, या फिर दो-दो कप लोग एक कप के ऊपर दूसरा कप यूज़ करते हैं क्योंकि उनको कप की थिकनेस नहीं पता, तो उस टाइप के चीज़ों में लोग कप्स को यूज़ कर सकते हैं। या फिर लोग coffee cups को एक पेन स्टैंड की तरह यूज़ कर सकते हैं, coffee कप को सिर्फ खेलने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी ऑफिस में लोग खुद का डब्बा लेके आते हैं और उसमें उनको मिक्सचर डालना है या स्वीट डालना है तो उस टाइप के कंटेनर के लिए coffee कप यूज़ कर सकते हैं। तो यूज़ को आप पहले कॉफ़ी और नॉन कॉफ़ी में डिवाइड कीजिए। अदर पर्पसेस जितना भी आप सोच सकते हैं अपने इमेजिनेशन के हिसाब से आप अदर्स के पर्पसेस को आप लिख सकते हैं। एक बार आपने पर्पस आइडेंटिफाई कर दिया, अब आपको सॉल्व कैसे करना है इस क्वेश्चन को। इसके दो अप्रोचेस हैं। पहला अप्रोच है वो है सप्लाई वाला और दूसरा अप्रोच है वो है डिमांड वाला। मतलब कि सप्लाई वाला अप्रोच वो है जहां पे आप देख सकते हैं कि इस ऑफिस में कितने coffee कप सप्लाई होते हैं एक दिन में, ठीक है, या फिर इस इस company में coffee cups किस तरह से प्रोक्योर होती हैं, कहाँ से आती हैं, जितने भी आती हैं उतने कंज्यूम होती होगी। एक परसेंटेज आप लगा के बोल सकते हैं कि अगर इस company में सप्लाई जो है coffee cups की वो per day hundred coffee cups है तो उसमें से एटी परसेंट यूज़ होता है मेरे इन पर्पसेस में। ये हो गया सप्लाई साइड।
सप्लाई साइड में अगर आपको और डिटेल अंदाज़ा लगाना है आप बता सकते हैं, जैसे कि कॉफ़ी का सप्लाई किस तरह से होता है, कितनी मशीन्स हैं हमारे company में, और हर मशीन का एक मिनट में वो कितने कॉफ़ी कॉफ़ी जनरेट कर सकती है, तो आपको अंदाज़ा मिल जाएगा। अगर एक मशीन दो मिनट में एक कप कॉफ़ी देती है तो पूरे दिन में आठ घंटे में कितने कप्स ऑफ कॉफ़ी वो दे सकती है। या फिर आप मशीन का डाउन टाइम भी लगा सकते हैं कि इस आठ घंटे ये ऑन नहीं रहता है और इस वजह से इसको सिर्फ सात घंटे हम चलाते हैं, मेंटेनेंस टाइम भी जाता है, इसका रीफिलिंग टाइम जाता है। उस तरह से आप जो है सप्लाई साइड का इसको एस्टिमेट कर सकते हैं। डिमांड साइड का अगर आपको एस्टिमेट करना है, डिमांड वो है जो कंजम्पशन साइड से आती है, ये यूज़ से आती है कि कितना यूज़ का डिमांड है इस पर्टिकुलर coffee cup में। हो सकता है उस company में सप्लाई कंस्ट्रेंट ना हो, जितने खर्च होते हैं उतने लाते होंगे, तो उस उस एंगल से आप डिमांड का एस्टिमेट कर सकते हैं। डिमांड में आप किस, किस तरह से एस्टिमेट करेंगे कि कितने लोग हैं जो यूज़ करते हैं। अब लोगों में आ जाते हैं अपने एम्प्लॉयज़ और विजिटर्स। कितने विजिटर्स हर दिन आते हैं जो कॉफ़ी लेते हैं, कॉफ़ी यूज़ करते हैं, पानी पीते हैं coffee cups में, इस तरह से, और कितने एम्प्लॉयज़ हैं। और जब एम्प्लॉयज़ की आप बात करें तो एक एम्प्लॉय दिन में कितने बार कॉफ़ी पीते हैं, इसको आप बहुत क्रिएटिवली डिवाइड कर सकते हैं। आप ये सिंपल सा ये एक अप्रोच होता है कि आप बोले हर एम्प्लॉय दिन में दो बार कॉफ़ी पीता है, सुबह को और शाम को। लेकिन अगर आपको इसको डिवाइड करना है, आप इसको बता सकते हैं कि जिस दिन मीटिंग्स होती हैं उस दिन लोग मीटिंग में बैठ के बहुत सारा कॉफ़ी पीते हैं, तो वो दो से ज़्यादा होता है एक दिन में। अगर इस company में कोई किस कोई ऐसा दिन है जिसमें मीटिंग्स होती हैं, या आप बता सकते हैं इतने मीटिंग रूम्स हैं, हर मीटिंग रूम में अगर चार चार लोग बैठते भी हैं और चार लोग एक एक कप कॉफ़ी पीते हैं और एक एक मीटिंग अगर चार घंटे की चली तो कितने कप्स ऑफ कॉफ़ी यूज़ होंगी एंड देयरफॉर कितने कप्स यूज़ होंगी। अगर आप ये बताते हैं कि ये company में बहुत सारे एक्सटर्नल मीटिंग्स होते हैं तो वो आप गिन सकते हैं कि एक्सटर्नल मीटिंग में लोग कितने सारे लोग कॉफ़ी पीते हैं, बाहर से जो लोग आते हैं वो कितने पीते हैं। तो ये आप जो है हर एम्प्लॉय कितनी बार कॉफ़ी पिएगा, कितनी बार पानी पिएगा, कितने बार कप्स ऑफ कॉफ़ी को स्नैक कप्स के लिए यूज़ करेगा, ये आप इस तरह से एस्टिमेट कर सकते हैं। आप कुछ चीज़ें ऐसे भी एस्टिमेट कर सकते हैं जहाँ पे लोग coffee कप को जो है वेस्ट कर देते हैं। मैंने एक कॉफ़ी लिया, उस वो कप फट गया तो मैंने उसको फेंक दिया, या फिर मैंने एक कप लिया सिर्फ उससे कुछ ऐसे ऐसे करके खेल लिया, वो वेस्ट किया, तो वेस्टेज को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। इस तरह से जो है आप सप्लाई साइड से या फिर डिमांड साइड से इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आप आ, दोनों इसमें आप मल्टीपल लेयर सोचें, मैंने कुछ सजेशंस दी हैं, इसमें भी आप और डिटेल में जा सकते हैं। एनालिटिकल थिंकिंग वो होती है जब आपको कोई सिंगल सेंटेंस ब्रीफ दे, उससे आप कितने लेयर्स डीप सोच सकते हैं। तो इस तरह के एग्जाम्पल्स के लिए आप थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए, चार पांच एग्जाम्पल्स आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत आसान लगने लगेंगे। ये आपको गूगल करने पे मिल जाएंगे कि एक साल में कितनी लाल कार्स बिकती हैं, एक साल में कितनी रेड जीन्स बिकती हैं। इस टाइप की कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप एस्टिमेट कर सकते हैं। एक सिटी में कितने घर बिकते हैं, इस टाइप के आप कुछ सॉल्व कीजिए, आपको बहुत ईजी लगेगा। मैं उम्मीद करती हूँ ये वाला वीडियो जो है आपको यूजफुल लगा होगा। अगर आपको इस टाइप के और वीडियोस चाहिए तो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you.